Good morning, स्वागत है आपका हमारे चैनल KHANDWalclasses में। तो बच्चों आज हम पढ़ना है learnwell Science class 8 का chapter number 16, the universe. The universe means ब्रह्मांड। तो इस चैप्टर में हम यूनिवर्स के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें कि आपका मून है, काफ़ी सारे स्टार्स है, ठीक है, सोलर सिस्टम है, काफ़ी प्लेनेट हैं, तो ये सभी इंक्लूड है इस यूनिवर्स में, तो उनके बारे में हम पढ़ेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि अपकमिंग वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और इस चैनल के माध्यम से हमने आपके इस बुक के सारे चैप्टर्स को कवर किया है। अगर आपने किसी और चैप्टर्स का वीडियो देखना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट का लिंक है, तो उस पर जाके आप बाकी के चैप्टर्स को देख सकते हो। तो चलिए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं प्रीवियस कनेक्ट को। The earth is the only planet in the solar system that support life. ये हम पहले पढ़ चुके हैं कि अर्थ ही एक ऐसा प्लेनेट है इस सोलर सिस्टम में जो कि लाइफ को सपोर्ट करता है, मतलब जिस पे लाइफ पॉसिबल है। The solar system comprise the sun. Solar system में हमारा सन और बाकी के 8 प्लेनेट्स हैं वो इसमें इंक्लूड होते हैं, और मून्स है वो भी इंक्लूड होता है, मेटेरियोर्स है ये भी इंक्लूड होते हैं, एस्टेरॉइड्स भी इंक्लूड होते हैं और कॉमेट्स भी इंक्लूड होते हैं। तो यानी कि ये सारे मिलके एक सोलर सिस्टम को तैयार करते हैं। Stars are heavenly body that are fixed and have their own heat and light. मतलब स्टार्स जो होती है वो हेवनली बॉडी होती है, मतलब हैवी बॉडी होती है जिनका खुद का हीट और लाइट होता है। Unlike stars, planet are heavenly bodies that revolve around the sun. और बाकी के प्लेनेट भी होते हैं जो कि वो भी हैवी बॉडी होती है, मतलब काफ़ी हैवी होती है, और वो हमारे सन के अराउंड क्या करते हैं, रिवॉल्व होते हैं, यानी कि मूव, मूविंग करते हैं, ठीक है। And have no heat and light to be their own, यानी कि प्लेनेट के पास खुद का हीट और लाइट नहीं होता है, जबकि स्टार्स के पास अपना खुद का हीट और लाइट होता है। आगे हम पढ़ते हैं, देखो, look at the sky during day. दिन में अगर हम स्काई को देखते हैं, you can see the sun shining brightly in the sky, मतलब सन को शाइन होते हुए हम देखते हैं। At night you can see moon, और नाइट में हम मून को देखते हैं। एंड काउंटलेस स्टार्स, मतलब जिनको हम काउंट नहीं कर सकते, इतने सारे स्टार्स को भी हम नाइट में देखते हैं, ठीक है। इंक्लूडिंग प्लेनेट, मतलब इसमें प्लेनेट्स भी इंक्लूड होते हैं और अदर ऑब्जेक्ट जैसे मीटियोर्स हैं या एस्टेरॉइड्स हैं वो भी इसमें इंक्लूड होते हैं। These objects are collectively called celestial bodies. तो ये जो सभी ऑब्जेक्ट हैं, स्टार्स है या फिर प्लैनेट्स है, इनको सबको हम कैलेस्टियल बॉडीज़ के नाम से जानते हैं।
Stars have their own light, stars के पास अपनी खुद की लाइट होती है बट प्लेनेट के पास नहीं होती है। दोनों ही हैवी बॉडी होती है, ठीक है। They shine because they reflect the sunlight, यानी कि जो प्लेनेट होते हैं वो भी चमकते हैं क्योंकि ये सनलाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं, इसलिए चमकते हैं ये, ठीक है। इनके पास में खुद का अपना हीट और लाइट नहीं होता है। <clears throat> आगे हम पढ़ते हैं the moon and its phases. Moon के बारे में पढ़ते हैं। तो you have learn in your earlier classes, पहले हम पढ़ चुके हैं कि moon is the only natural satellite of the earth, यानी कि अर्थ की जो नेचुरल सैटेलाइट है वो मून होती है। Satellites are heavenly body that revolve around the planet, यानी सैटेलाइट कौन होते हैं? सैटेलाइट भी हैवी बॉडी होती है जो कि किसी भी प्लेनेट के अराउंड क्या करती है, मूव करती है। जैसे अर्थ के सैटेलाइट है मून, क्योंकि मून जो होती है अर्थ के, अर्थ के अराउंड क्या करती है, रिवॉल्व करती है। You can see the moon shining in the night sky, यानी कि रात में हम मून को देख सकते हैं। The moon has no light of its own, यानी मून के पास खुद की कोई लाइट नहीं होती है, but it's shine because it reflect the light of sun, मतलब मून जो होता है राइट, नाइट में शाइन होता है because sunlight, sunlight जो होती है इस पर फॉल होती है और वो उससे रिफ्लेक्ट होती है, तो हमें मून एक तरह से दिखता है। It is about one fourth size of the earth, यानी मून जो होता है अर्थ के वन फोर्थ पार्ट होता है, मतलब अर्थ का जितना पार्ट है उसका चौथा हिस्सा जो होता है मून होता है। Its reflect has rocks, sorry its surface has rocks, mountains and craters, मतलब इसकी सरफेस पे अगर हम मून पे जाएँ और मून पे देखें तो वहाँ पर काफ़ी सारी रॉक्स दिखाई देती है, माउंटेन्स दिखाई देते हैं और क्रेटर्स मतलब कुछ गड्ढे दिखाई देते हैं। Craters were formed when meteors hit it, मतलब जो क्रेटर्स होते हैं जब फॉर्म होते हैं जब मीटियोर्स हिट करते हैं किसको, मून को, ठीक है। मीटियोर्स भी क्या होते हैं, स्टार जैसी हेवनली बॉडी होती है, ठीक है, बट वो टूटे हुए स्टार्स होते हैं, मतलब जब स्टार्स का कुछ पार्ट टूट के गिरता है, ठीक है, तो वो मून को हिट करता है जिससे कि वहाँ पर क्रेटर बन जाते हैं। देयर इज़ नो एयर, मतलब मून पर कोई एयर नहीं है एंड वाटर भी नहीं है, ठीक है। Hence life does not exist on it, मतलब मून पर लाइफ एक तरह से पॉसिबल नहीं है क्योंकि एयर वाटर वहाँ पर है नहीं, एयर वाटर के विदाउट लाइफ लाइफ पॉसिबल नहीं है। Sound also can not travel on it, मतलब मून पर साउंड भी ट्रेवल नहीं कर सकती क्योंकि साउंड को ट्रेवल करने के लिए किसी मीडियम की नीड होती है और मून पर ऐसा कोई मीडियम नहीं होती है, एयर भी नहीं होता ताकि साउंड ट्रेवल कर सके। अर्थ पे तो साउंड ट्रेवल करती है because air क्या करती है, मीडियम होती है। The moon rotate on its own axis, moon जो होता है अपनी खुद के एक्सिस पे रोटेट करता है and also revolves around the earth, और अर्थ के चारों ओर भी क्या करता है, मून रिवॉल्व होता है। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हो, ये हमारा सन है, ठीक है, और ये अर्थ है जो कि रिवॉल्व कर रही है, ठीक है, और मून, मून हमारी अर्थ के चारों ओर रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है। ये जो छोटा सा दिख रहा है आपको वाइट वाइट सा, ये मून है। तो यानी कि अर्थ सन के रिवॉल्व करती है और मून जो होता है वो हमारे अर्थ के चारों ओर रिवॉल्व करता है। अब हम आगे देखते हैं, अ, फेजेज ऑफ मून, यानी मून के phase. If you observe, if you observe the moon in the night sky for few days, अगर हम रात में अगर हम देखें मून को ऑब्जर्व करें, you will notice that moon does not looks the same, यानी मून जो होता है कभी सेम नहीं दिखता, ठीक है। मतलब अगर पाँच छः दिन तक हम मून को कंटिन्यू देखें तो हम ये खुद ऑब्जर्व कर लेंगे कि मून जो है एक जैसा नहीं दिखता। This is because the sunlight of different parts of the moon, यानी कि सनलाइट जो होती है वो मून के डिफरेंट पार्ट पे एक तरह से, अ, फ्लो होती है, ठीक है। और मून तो रिवॉल्व करता रहता है अर्थ के चारों ओर, सो हमें मून के अलग-अलग पार्ट्स जो हैं रोज़ अलग-अलग दिखाई देते हैं। We on the earth can see only a part of the shining side of the moon, यानी कि हम सिर्फ अर्थ से मून के उस पार्ट को देख सकते हैं जो कि शाइन होता है, और जिस पार्ट पर शाइनिंग नहीं होती है, मतलब जिस पार्ट पर सनलाइट नहीं गिरती है, उस पार्ट को हम अर्थ से नहीं देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर फैक्ट फाइल में दे रखा है कि मून जो होता है हमारे अर्थ से three lakh eighty four thousand four hundred kilometre away है, यानी कि दूर है, ठीक है, इतना दूर है मून यहाँ से किलोमीटर में। आगे देखो, the different shapes of the moon that we see from the earth are known as known as phases of moon. तो ये जो अलग-अलग फेजेज दिखते हैं हमें अर्थ से, इसे हम मून के फेजेज कहते हैं। There are eight phases of the moon. पहला हम देखते हैं, देखो, when the moon is between the earth and sun, जब मून अर्थ और सन के बिटवीन होता है, we can not see at all, तो उस टाइम पे हम इसको पूरा नहीं देख सकते, ठीक है। जब मून हमारे अर्थ और सन के बिटवीन होता है तो हम इसको पूरा नहीं देख सकते, तो इस कंडीशन को न्यू मून डे कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यू मून डे, या इस फेज को क्या बोलते हैं? न्यू मून डे, ठीक है। और ये अमावस्या के दिन आता है, ठीक है। अमावस्या, अमावस्या होती है ना, तो उस दिन ये हमें दिखाई देता है। अगर हम बात करें, देखो अमावस्या के दो तीन दिन बाद, ठीक है, आफ्टर टू या three days we are able to see a small portion of the moon, ठीक है। दो तीन दिन बाद हम मून के स्मॉल पोर्शन को देख सकते हैं। This is called waxing crescent moon. तो इस पार्ट को, यानी कि जो हम स्मॉल पोर्शन देख सकते हैं मून के, तो इस पार्ट को बोलते हैं वैक्सिंग क्रिसेंट मून। थर्ड देखो, as the brighter portion of the moon comes more into our vision, the moon is visible as a semi circle, this is called first quarter. यानी कि फिर नेक्स्ट अगर हम मून को सेमी सर्कल में देखते हैं कुछ इस, इस टाइप से, ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट क्वार्टर होता है, ठीक है।
क्योंकि उस टाइम जो ब्राइटर पोर्शन है वो हमें दिखाई देता है, ठीक है। ब्राइटर पोर्शन मतलब हाफ, हाफ सर्कल दिखाई देता है। जैसे मून मतलब इतना फुल सर्कल होता है तो हमें ये सिर्फ ये आधा सर्कल ही मतलब हाफ सर्कल ही दिखाई देता है। When more than the half of the moon is visible, और जब हम आधे से ज़्यादा देखते हैं तो उसे हम बोलते हैं वैक्सी गिब्बस मून, ठीक है। आधे से ज़्यादा मून जो होता है उसे बोलते हैं वैक्सी गिब्बस मून, ठीक है। ये देखो नीचे आपको सारे टाइप के जो फेजेज हैं मून के वो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये आपका न्यू मून डे है जो कि अमावस्या को होता है। फिर वैक्सी क्रिस्टेंस है, मतलब जब इसका कुछ पार्ट हमें दिखाई देता है। ये फर्स्ट क्वार्टर है जिसमें कि हमें पूरा हाफ मून, हाफ जो मून है वो विजिबल है इसमें, ठीक है। इसमें कुछ पार्ट विजिबल है। और ये है आपका वैक्सी गिब्बस जिसके बारे में हम भी बात कर रहे थे। तो इसमें आधे से ज़्यादा जो है मून हमें दिखाई देता है, हाफ से ज़्यादा, ठीक है। फिर बात करते हैं हम इसकी फुल मून डे की। इसमें हमें पूरा मून जो है दिखाई देता है। तो देखो when full moon is visible it look like a complete circle, तो ये हमें कंप्लीट सर्कल जैसा दिखाई देता है। और ये जो होता है बेटा इसको हम बोलते हैं फुल मून डे। क्या बोलते हैं इसको? फुल मून डे, क्योंकि फुल दिखेगा तो फुल मून डे, और कुछ पार्ट दिखेगा तो उसको न्यू मून डे कहेंगे, ठीक है। यहाँ पर न्यू मून डे था, यहाँ पर फुल मून डे है। और फुल मून डे पूर्णिमा के दिन दिखाई देता है, ठीक है। ये वाला पार्ट जो होता है वो पूर्णिमा की रात में दिखाई देता है। पूरा चाँद जो होता है, पूरा मून जो होता है वो हमें दिखाई देता है सर्कुलर पार्ट में, जबकि यहाँ पर हमें पूरा मून दिखाई नहीं देता है, ठीक है। और फर्स्ट क्वार्टर में जाके ये हाफ हमें दिखाई देता है। तो ये कुछ फेजेज हैं मून के। After this, uh, moon once again start disappearing, और इसके बाद में जब हमें फुल मून डे हो जाता है तो इसके बाद में मून से जो है डिसअपेयरिंग होना स्टार्ट हो जाता है, मतलब उल्टा हो जाता है। जैसे यहाँ पर हाफ से ज़्यादा दिख रहा था ना, तो यहाँ पर भी हाफ से ज़्यादा दिखेगा, फिर दोबारा हाफ हो जाएगा, फिर दोबारा कुछ पार्ट कम हो जाएगा, तो ऐसे मतलब हाफ से भी हाफ हो जाएगा यहाँ पर जाके। तो ये फेजेज हैं, ठीक है, स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक। तो देखो disappearing when a small portion of the moon disappearing and more than half of the moon is visible, ठीक है। एक मिनट मैं इसको इरेज करता हूँ। यहाँ पे फुल दिख रहा था, यहाँ पर हाफ से ज़्यादा दिखेगा क्योंकि यहाँ पर भी हाफ से ज़्यादा दिख रहा था, ठीक है। और यहाँ पर आधा क्वार्टर मतलब हाफ मून दिख रहा था, यहाँ पर भी हाफ दिखेगा, ठीक है। इसमें इधर वाला पार्ट विजिबल था, इसमें इधर वाला पार्ट विजिबल है, फ़र्क सिर्फ साइड का आएगा। अब देखो इसमें समझने वाली बात यह है कि गिब्बस, वैक्सिंग गिब्बस में हमें हाफ से ज़्यादा पार्ट दिखता था, बट इस साइड का दिखता था, जबकि ये भी हाफ से ज़्यादा पार्ट है, बट इसमें साइड चेंज हो गई है और इसको बोलते हैं वैक्सी गिब्बस, ठीक है। अब हम बात करते हैं, उसको तो वैक्सी गिब्बस बोलते हैं, इसको बैनिंग गिब्बस बोलते हैं, ठीक है। ये रहा देखो बैनिंग गिब्बस, ये वैक्सी गिब्बस है, ये बैनिंग गिब्बस है, दोनों ही हाफ, हाफ से ज़्यादा पार्ट है ये दोनों, ठीक है।
आगे after the when more than half moon is disappearing, यानी यहाँ पर हाफ जो है ये डिसअपेयर हो जाता है, मतलब ये वाला पार्ट हमें दिखाई नहीं देता, हमें ये वाला पार्ट दिखाई देता है, तो इसे हम बोलते हैं लास्ट क्वार्टर। ये फर्स्ट क्वार्टर था, ये लास्ट क्वार्टर है। क्वार्टर का मतलब है हाफ पार्ट दिखना, ठीक है। The time period between the new moon and next new moon is 29 days, ठीक है। मतलब इस पार्ट से और मतलब ये न्यू मून डे है, इससे दोबारा न्यू मून डे यानी पूरा सर्कल जो होता है ये 29 डेज का होता है, मतलब एक महीने का होता है, ठीक है। तो इस पार इस प्रकार से हमने सारे फेज देख लिए। एक बार आप फिर से इनको रिवाइज करना, कैसे पिक्चर के हेल्प से रिवाइज करना कैसे, देखो दोबारा मैं बता देता हूँ। सबसे पहले हमें दिखाई देगा न्यू मून डे, यानी कि कुछ पार्ट दिखाई देगा इसमें, ठीक है, हाफ से भी कम पार्ट दिखाई देगा। फिर हमें <clears throat> फिर हमें ये वाला पार्ट दिखाई देगा, इसमें हाफ से थोड़ा कम दिखाई देगा, इसमें हाफ दिखाई देगा, इसमें हाफ से ज़्यादा दिखाई देगा, इसको बैक्सिक गिब्बस बोलते हैं। इसमें फुल दिखाई देगा, इसमें हाफ से ज़्यादा दिखाई देगा, इसको बैनिंग गिब्बस बोलते हैं, इसमें हाफ दिखाई देगा अगेन, ठीक है। ये फर्स्ट क्वार्टर होता है, ये लास्ट क्वार्टर होता है। अब आगे हम पढ़ते हैं थोड़ा स्टार्स के बारे में। देखो stars are the heavenly body, star भी हेवनली बॉडी होती है that can be seen twinkling in the night, यानी जिसको हम रात में ट्विंकलिंग पोजीशन में देख सकते हैं। ट्विंकलिंग का मतलब है, आ, चमकते हुए, ठीक है। They give out their own heat, मतलब इनमें अपनी खुद की हीट होती है, लाइट भी होती है। And made of mainly hydrogen, मतलब ये जो स्टार्स होते हैं ये हाइड्रोजन के ही बने होते हैं, ठीक है। The temperature at the centre of the star, मतलब स्टार के सेंटर पर जो टेम्परेचर होता है is between two, uh, million degree Celsius, तो वो बहुत ही ज़्यादा होता है, 2 मिलियन डिग्री सेल्सियस में होता है। The sun is also star, sun भी एक स्टार है, बट सन जो है बहुत बड़ा स्टार है। It appear bigger than the other stars, मतलब सन जो होता है वो बहुत बड़ा स्टार है। Because the stars are millions time farther away from us than the sun, मतलब बाकी के जो स्टार्स हैं ना वो सन से बहुत ज़्यादा दूर होते हैं, इसलिए वो बहुत छोटे दिखाई देते हैं। The sun is nearly 150 million kilometre, sun जो होता है पास होता है इसलिए, और वैसे भी ये बड़ा होता है इसलिए ये बड़ा दिखाई देता है, ठीक है। 150 मिलियन किलोमीटर ये दूर होता है अवे फ्रॉम the earth, मतलब हमारे अर्थ से 150 मिलियन किलोमीटर ये दूर होता है, ठीक है। आप अंडरलाइन कर सकते हो। Alpha, Alpha Centauri is the next nearest star to the earth, मतलब सन के अलावा एक और स्टार है जो कि हमारे अर्थ के पास है, वो है अल्फा सेंटोरल, ठीक है। इट्स डिस्टेंस, इसकी जो डिस्टेंस है वो forty four थाउजेंड बिलियन किलोमीटर है। Such large distances are measured in light years, मतलब ये इतनी बड़ी बड़ी जो डिस्टेंस होती है उनको लाइट ईयर में मेजर करते हैं। ठीक है, जैसे हमारी यूनिट होती है ना, हम यहाँ पर छोटी डिस्टेंस को मीटर में मेजर करते हैं, बड़ी को किलोमीटर में मेजर करते हैं। इसी प्रकार से फार डिस्टेंसेज को, यानी कि बहुत ही ज़्यादा जो दूर डिस्टेंसेज होती है उनको हम लाइट ईयर में मेजर करते हैं। अब लाइट ईयर क्या होती है, तो देखो the distance travel by light in one year is called light year. मतलब लाइट को एक ईयर में डिस्टेंस ट्रेवल करने में जितना, आ, डिस्टेंस होती है उसे हम लाइट ईयर कहते हैं। या फिर हम बोल सकते हैं कि nine point four six into ten to power fifteen metres को हम एक यानी कि वन लाइट ईयर कहते हैं। यानी कि वन लाइट ईयर में इतनी डिस्टेंस होती है nine point four six into ten to power fifteen, बहुत बड़ी डिस्टेंस है ये वन लाइट ईयर। ठीक है, अब देखो बहुत सारे स्टार्स मिलके गैलेक्सी को बनाते हैं। ठीक है, a huge number of stars make up a galaxy, यानी कि बहुत सारे स्टार्स मिलके गैलेक्सी बनाते हैं। The name of our galaxy is Milky Way, यानी कि हमारी गैलेक्सी का नेम है मिल्की वेज, यानी कि आकाश गंगा हम इसे हिंदी में बोल सकते हैं। It is interesting to know that stars are present in the sky during day time also. मतलब ये इंटरेस्टिंग है जानना कि भाई स्टार्स सिर्फ रात में ही क्यों दिखाई देते हैं, ठीक है, दिन में नहीं दिखाई देते। एक्चुअली में वो दिन में होते हैं, स्टार्स दिन में होते हैं, लेकिन सन का लाइट इतना ज़्यादा होता है कि वो विजिबल नहीं होते सन के आगे। देखो but there are not visible, मतलब दिन में विजिबल नहीं होते हैं because of very bright sunlight, मतलब सनलाइट बहुत ज़्यादा होती है तो उनकी जो खुद की लाइट है वो सनलाइट के आगे बिल्कुल कम हो जाती है, इसलिए वो चमकते नहीं है, सिर्फ सनलाइट ही चमकती है दिन में। If you observe stars carefully they appear to move east to west, मतलब अगर हम ध्यान से देखें तो स्टार्स दिखाई देते हैं। It happens because the earth rotate from west to east. ध्यान देना, अगर स्टार्स हमें ईस्ट से वेस्ट की ओर दिखाई देंगे क्योंकि हमारी जो अर्थ है वो बिल्कुल उल्टा, मतलब वेस्ट टू ईस्ट क्या करती है, रोटेट करती है। आगे देखते हैं हम पोल स्टार, जो कि सबसे ज़्यादा चमकने वाला स्टार है। Carefully observe the night sky, अगर हम रात में स्काई को अच्छे से ऑब्जर्व करें तो हम, हम उसमें पाएंगे कि stationary star in the north direction, यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन में एक स्टेशनरी स्टार है। स्टेशनरी स्टार का मतलब है जो अपनी जगह फिक्स होता है, वो मूव नहीं करता है, तो वो हमें दिखाई देगा, जिसे हम पोल स्टार कहेंगे। It does not appear to move because its position is in the line of earth axis. ठीक है, ये जो स्टार है वैसे तो मूव करता है लेकिन हमें मूव अपीयर नहीं होता है क्योंकि इसकी ये हमारी अर्थ की जो एक्सिस है उसकी लाइन में होता है ये पोल स्टार। ठीक है, it always seen in the northern direction. Pole star को हम सिर्फ नॉर्थन डायरेक्शन में ही देख सकते हैं नाइट में।
It was used in earlier time by the sailors to find the direction while sailing in sea. मतलब पहले के ज़माने में जो सेलर्स होते थे, यानी कि जो जहाज़ वगैरह चलते थे किसमें, ओशियन में, तो वो अपने डायरेक्शन को फाइंड करने में इसकी मदद लेते थे। कैसे? क्योंकि ये जो पोल स्टार है वो हमेशा, अ, नॉर्थ डायरेक्शन को ही रिप्रेजेंट करता है। तो इससे वो आइडिया लगा लेते थे कि पोल स्टार उधर है, it means उधर नॉर्थ है, और नॉर्थ के हिसाब से बाकी के डायरेक्शन को वो ऑब्जर्व कर लेते थे। आगे देखते हैं activity 1। To observe the direction in which stationary object appears to move in relation to a moving body. तो इसमें है देखो, go to the playground with your friends, playground में जाना है आपको, and ask the friend to turn from east to west, मतलब आपका फ्रेंड जो है ईस्ट से वेस्ट की ओर टर्न होगा सर्कुलर मोशन में। Ask him to observe the stationary object around, ठीक है, अगर हम खुद ईस्ट से वेस्ट की ओर एक तरह से मूव कर रहे हैं और हम स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को देखते हैं, now tell him to stop suddenly, in which direction did the find that the object of moving. He would find that the he moved from east to west, the object around him appeared to move from west to east. मतलब हम ग्राउंड में जाके अगर हम ईस्ट टू वेस्ट मूव करते हैं तो हमें ऑब्जेक्ट जो होते हैं उल्टा दिखाई देते हैं। ठीक है, आप खुद ही ऑब्जर्व कर सकते हो। आप मान लीजिए east, east to west move करोगे तो आपके ऑब्जेक्ट आपको वेस्ट टू ईस्ट मूव करते हुए दिखाई देंगे। ठीक है, आगे हम देखते हैं एक्टिविटी 2।
तो एक्टिविटी टू में हम ये समझेंगे कि why the pole star appears stationary, मतलब जो पोल स्टार्स है वो हमें एक जगह ही दिखाई देता है, मतलब स्टेशनरी यानी फिक्स्ड पोजीशन में दिखाई देता है, वो मूव करता हुआ दिखाई क्यों नहीं देता। तो इसके लिए आपको एक ब्लैक कलर का अम्ब्रेला लेना है, ठीक है, और उसके जो स्पोक्स हैं, जैसे ये स्पोक्स नहीं होते, जैसे अम्ब्रेला है ये स्पोक्स बोलते हैं इनको, जो रेडियस होती है ना इनको स्पोक्स बोलते हैं। तो इनके स्पोक्स पे आपको एक तरह से सिल्वर पेपर लगाना है। जैसे देखो एक ये लग रहा, ये सिल्वर पेपर लगाना है, ठीक है। ये सिल्वर पेपर इसलिए लगाना है क्योंकि सिल्वर जो होता है ब्राइट होता है, मतलब ये आपके स्टार्स हैं, ठीक है। और बीच में भी आपको सिल्वर पेपर लगाना है, यहाँ पर देखो ये दिख रहा है। अब जब आप इस अम्ब्रेला को एक तरह से रोटेट करोगे तो आपको बाकी के जो सिल्वर पेपर है, मतलब बाकी के ये जो स्टार्स हैं, ये रोटेट हुए, रोटेट करते हुए दिखाई देंगे, बट आपका जो बीच वाला पेपर है ना सिल्वर का, ये रोटेट करता हुआ दिखाई नहीं देगा। क्यों? क्योंकि ये अर्थ की एक्सिस की लाइन में होता है। मान लीजिए आपने जो डंडी है ना, ये, ये रॉड है जिससे आपने इसे, इसे अम्ब्रेला को पकड़ रखा है, ये आपका क्या है, अर्थ है। तो अर्थ में ही आपका ये जो पोल स्टार है वो दिखाई देता है, इसलिए ये आपको रोटेट रोटेट विजिबल नहीं होगा। बाकी के और स्टार आपको रोटेट विजिबल होंगे, बट ये वाला स्टार जो है पोल स्टार, ये हमारे इस अर्थ में है, अर्थ की लाइन में है, इसलिए कभी भी रोटेट विजिबल नहीं होगा। तो ये बेटा ये एक्टिविटी है, आप खुद भी करके देख सकते हो इनमें, ठीक है। हमारे करने के लिए तो होती है एक्टिविटी, आप करके देख सकते हो, आपको खुद रियलाइज हो जाएगा कि पोल स्टार स्टेशनरी है, ये मूव मूवमेंट में नहीं दिखाई देता। आगे हम पढ़ते हैं कंस्टेलेशन, ठीक है। कंस्टेलेशन क्या होता है, तो देखो आपने देखा होगा कि बहुत से जो स्टार्स होते हैं कुछ पैटर्न में होते हैं, ठीक है। जैसे कुछ स्टार तो आपके मान लीजिए इस शेप को बना रहे हैं, कुछ स्टार आपके कुछ और अदर शेप को बना रहे हैं। तो ये जो शेप होती है स्टार्स की या ग्रुप होता है स्टार्स का जो कि इन शेप्स को बनाता है, उसे हम कंस्टलेशन कहते हैं, ठीक है। तो देखो we can see countless stars in the sky, यानी कि हम जो है आसमान में बहुत ही ज़्यादा मतलब एक तरह से स्टार्स को देखते हैं जो कि अनकाउंटेबल है, मतलब जिनको काउंट नहीं कर सकते हैं। If you observe them carefully, अगर हम इनको केयरफुली देखें तो some stars form a pattern that can be easily identified, मतलब कुछ स्टार्स होते हैं जो कि कुछ पैटर्न में होते हैं जिनको हम ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। These recon these recognizable pattern formed by a group of stars is called constellation. मतलब ये जो पैटर्न है जो कि कुछ स्टार्स के द्वारा एक तरह से बनाया जाता है, इसे हम बोलते हैं constellation. Such pattern sometime resemble certain object और फिगर, मतलब ये जो पैटर्न होते हैं वो हमारे कुछ ऑब्जेक्ट के जैसे हो सकते हैं या कुछ उस फिगर जैसे हो सकते हैं। Many constellation have been identified and named by the astronomers, यानी कि जो एस्ट्रोनॉमर्स होते हैं उन उनके द्वारा काफ़ी सारे जो कंस्टलेशंस हैं वो आइडेंटिफाई किए गए हैं, जैसे उनके बारे में हम देखते हैं। तो देखो there are 88 standard constellations recognised by the International Astronomical Union, मतलब आई ए यू, ठीक है। आपको ये भी ध्यान रखना है आई ए आई ए यू की full form International Union International Astronomical Union, ठीक है। तो उसके द्वारा 88 कुछ स्टैंडर्ड कंस्टलेशंस आइडेंटिफाई किए गए हैं हमारे यूनिवर्स में, ठीक है। The majority of these go back to 48 defined by Ptolemy an astromation astronomer of Greek, ठीक है। पेटोलेमी, पेटोलेमी एक एस्ट्रोनॉमर हैं जो कि ग्रीक के हैं, तो उनके द्वारा कुछ 48 जो कंस्टलेशंस हैं वो आइडेंटिफाई किए गए हैं। In his are in his अल्मागेस्ट, अल्मागेस्ट का मतलब होता है उनके द्वारा जो बुक लिखी गई है कंस्टलेशन पे, तो उस बुक को कहते हैं, ठीक है, जो सेकंड सेंचुरी में लिखी गई थी। The remaining one were identify in seventeen और एटीन सेंचुरी, मतलब 48 जो कंस्टलेशंस है वो सेकंड सेंचुरी में एक तरह से आइडेंटिफाई किए गए थे। बाकी के जो बचे कुछ है, ठीक है, यानी कि 48 माइनस कर दो, अ, 88 में से, तो 40 कंस्टलेशन जो है 17 और 18 सेंचुरी में आइडेंटिफाई किए गए थे। तो चलो उनके बारे में देखते हैं कि कौन-कौन से होते हैं ये। तो पहला हम देख रहे हैं उर्सा मेजर, ठीक है, Ursa Major, it is also known as Great Bear, मतलब उर्सा मेजर, मेजर को हम ग्रेट बियर नेम से भी जान सकते हैं, या फिर हिंदी में अगर हम कहें तो सप्तऋषि मंडल। कौन सा? सप्तऋषि मंडल, मतलब सेवन स्टार्स होते हैं जो कि <clears throat> इस फॉर्म में होते हैं। This constellation is visible throughout the year in most of the northern hemisphere, यानी कि जो हमारा नॉर्थन हेमिस्फीयर है इसमें पूरे साल भर ये जो कंस्टलेशन है ये एक तरह से विजिबल होता है। It can be seen in April, it is visible during summers, मतलब अप्रैल के महीने में हम इसको देख सकते हैं। अर्ली इन the night, मतलब नाइट के होते टाइम, ठीक है, मिड नाइट में नहीं, जब रात होती है जैसे सेवन या एट, ठीक है, एट या नाइन ओ क्लॉक पे या एट, एट या नाइन पी एम पे हम इसको देख सकते हैं, लेकिन समर्स में यानी कि अप्रैल में, ठीक है। उर्सा मेजर जो है वो आपका कुछ ऐसा होता है, इसका फिगर आउट आप देख सकते हो डायग्राम में, ठीक है। यह है आपका उर्सा मेजर जिसको हम सप्तऋषि मंडल कहते हैं। सेवन स्टार्स होते हैं, ठीक है, तो आप काउंट कर सकते हो थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, और इस सेवन स्टार्स जो होते हैं वो इस प्रकार से कुछ हमें आइडेंटिफाई होते हैं स्काई में, ठीक है, मतलब इस शेप को बनाते हैं, इसलिए हम इसको ग्रेट बियर, उर्सा मेजर या फिर सप्तऋषि मंडल कहते हैं, ठीक है। आगे हम देखते हैं, देखो it consist of seven bright stars resemble in a big ladle और क्वेश्चन मार्क, मतलब क्वेश्चन मार्क जैसा होता है ये। Three stars make the handle of the ladle, मतलब तीन स्टार एक तरह से हैंडल को बनाते हैं और चार स्टार जो होते हैं वो एक तरह से बॉल को बनाते हैं, ठीक है। आप देख सकते हो, एक मिनट, ये देखो आप, ये आपका एक तरह से ये तीन स्टार तो आपका हैंडल बनाते हैं, ये आपका एक तरह से बॉल को बनाता है। तो इस टाइप से हम इसको देख सकते हैं। The pole star can be located with the help of Ursa Major. It is in a straight line with the two tails stars of the Ursa Major, मतलब स्ट्रेट लाइन में होता है ये। It is interesting to know that Ursa Major appears to move around the pole star, मतलब उर्सा मेजर जो होता है वो पोल स्टार के अराउंड ही मूव होता है। देखो ये जो सबसे ज़्यादा चमकने वाला जो स्टार है ये हमारा होता है पोल स्टार के चारों तरफ ही उर्सा मेजर होता है। अब हम बात करते हैं उर्सा माइनर, ठीक है, जिसको लिटिल बियर कहेंगे, ठीक है। वो उर्सा मेजर था, ये उर्सा माइनर है, तो वो लिट वो ग्रेट बियर था, ये लिटिल बियर है, ठीक है। वो सप्तर्षि मंडल था, ये लघु सप्तर्षि मंडल है, ठीक है। इसमें भी सेवन ब्राइट स्टार्स होते हैं, ठीक है, और इसमें पोल स्टार्स भी होता है। This concept this constellation can be seen in the northern sky. इसको भी हम नॉर्थन स्काई में देख सकते हैं और इसको भी नॉर्थन स्काई में देख सकते हैं। Like the great bear, the tail of the little bear may also be seen in the handle of the ladle. मतलब जैसे ग्रेट बियर में तीन स्टार मिलके एक तरह से हैंडल को बनाते थे, इसमें भी कुछ ऐसा ही है, ठीक है। The stars of end of the dipper handle is the pole stars and also called Polaris. अब देखो इसमें और उसमें फ़र्क क्या है, ठीक है। इन दोनों को आप देखोगे, <clears throat> इसमें कुछ ऐसा बनाए दिखा आपको हैंडल, और इसमें आपको हैंडल कुछ ऐसा बनाए दिखाया है, ठीक है। ये इतना सा फ़र्क है, ठीक है, उर्सा मेजर और उर्सा माइनर में, बाकी का सेम ही होता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं जो नेक्स्ट जो कंस्टलेशन है वो है आपका ओरियन, ठीक है। It is also also called, ठीक है, मृग, मतलब इसको मृग टाइप का बोल सकते हैं आप। जो इसकी जो शेप होती है वो हंटर की जैसी होती है, जैसे कोई शिकारी है ना, ठीक है, वो हंट करता है ना, कुछ इसकी शेप है। आप इसमें डायग्राम में भी देख सकते हो। एक मिनट, आपको ये डायग्राम दिख रहा है ये वाला, इसमें ऐसा लग रहा है जैसे कोई हंटर शिकार कर रहा है, ठीक है। ओरियन इंक्लूड द, और ये इसको हम कब देख सकते हैं, इसको विंटर्स में देख सकते हैं, लेट नाइट में, मतलब बारह बजे के करीब या ग्यारह बजे के करीब हम इसको देख सकते हैं। Orion include the prominent pattern known as the belt of Orion in which three bright stars are in the row. इसमें तीन ब्राइट स्टार देखो ये, ठीक है, एक ही रो में होते हैं। These are four bright stars surrounding, और इसके चारों तरफ चार स्टार्स होते हैं, ठीक है, ये वाले। They are bright stars surrounding the belt of the rough similar distance, मतलब ये कुछ सिमिलर डिस्टेंस होते हैं, which are considerable to represent the outline of the hunter body, ठीक है। मतलब ये वाले जो होते हैं ना, हंटर बॉडी को बॉडी को वो करते हैं, ऐसा लगता है ये तो नीचे वाला हिस्सा है और ये माउथ वाला हिस्सा है, मतलब हेड वाला हिस्सा, और ये आपका बो है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये एक तरह से फॉर्म बनता है। अब देखते हैं एक और जो स्टार होता है वो होता है सीरियस।
Sirius the brightest star is also located on the straight and straight line passing through the three middle stars of the Orion. मतलब ओरियन में जो तीन बीच में जो मिडिल स्टार होते हैं ना, जो कि मैंने आपको दिखाया था, मैं आपको दिखा देता हूँ, तो उससे एक लाइनिंग जाती है जो कि सीरियस से जाके कनेक्ट होती है, और सीरियस एक तरह से सीरियस एक तरह से ब्राइटेस्ट स्टार। देख लो ये आपका एक तरह से ओरियन है, और ओरियन से जो ओरियन का जो मिडिल पार्ट है ना, जिसमें तीन स्टार्स थे जो कि ये भी ब्राइटेस्ट थे, तो इनसे जाके एक लाइनिंग बनती है और यहाँ पर जा आपके आपको सीरियस स्टार दिखता है, ये जो कि सबसे ब्राइटेस्ट है, ठीक है, और ये ओरियन से ही स्ट्रेट लाइन में दिखता है। आगे हम बात करते हैं Cassiopeia. It is a constellation in the northern sky named after Queen Cassiopeia. मतलब कैसियोपिया क्वीन के नाम पर इनको कैसियोपिया नाम दिया गया है। It is also called Sharmistha in Hindi, यानी कि इसको शर्मिष्ठता हिंदी में कहते हैं। It is a group of five star, इसमें पांच स्टार्स होते हैं, ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर यह है आपका कैसियोपिया, जिसमें दो स्टार्स जुड़े हुए होते हैं और एक अदर होता है, ठीक है। मतलब ये जो है एक तरह से डब्लू की फॉर्म बनाता है या फिर एम की फॉर्म भी हम देख सकते हैं, उल्टा देखें तो, जैसे अगर ऐसे देखें तो एम बनेगा ये, ठीक है, और अगर उल्टा देखें तो हम डब्लू की फॉर्म या एम की फॉर्म से इसको रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, ठीक है। ये कैसियोपिया होता है, इसमें फाइव स्टार्स होते हैं। आगे हम देखते हैं question answer. Is also known as great bear, ठीक है, तो उर्सा मेजर आएगा इसमें। The constellation W is shape, ठीक है, तो इसमें अभी जस्ट बताया मैंने आपको Cassiopeia. We can not see the moon on day time, ठीक है, डे टाइम में हम मून को नहीं देख सकते। It is next nearest stars of the alpha, इसमें अल्फा आएगा। And constellation looks like a hunter, hunter कौन दिखाई देता है आपको, ठीक है, ओरियन। आगे हम देखते हैं सोलर सिस्टम के बारे में। The sun, eight planet and their moons, ठीक है, मतलब सन है, एट प्लेनेट है और उनके भी मून्स हैं, और कॉमेट्स हैं, मीटियोर्स हैं, मीटर्स हैं या मेटेरॉइड्स हैं, एस्टेरॉइड्स हैं, ये सभी मिलके एक सोलर सिस्टम को तैयार करते हैं। It is located within the within within one of the outer arm of the Milky Ways, मतलब जो मिल्की वेज है उसके आउटर आर्म में हमें ये सोलर सिस्टम दिखाई देता है which contains about 200 billion stars, मतलब इसमें 200 के करीब बिलियन स्टार्स होते हैं। The sun is the source of heat, तो सन जो होता है वो सबसे बड़ा स्टार, स्टार होता है और ये बाकी प्लेनेट के लिए एक तरह से हीट का सोर्स होता है। जैसे अर्थ हमारा प्लेनेट है तो अर्थ को भी जो सनलाइट मिलती है वो सन से मिलती है, मतलब लाइट मिलती है वो सन से मिलती है, ठीक है। हम पहले भी ये पढ़ चुके हैं कि प्लेनेट के पास अपनी खुद की कोई लाइट नहीं होती है, ठीक है। आगे देखो, of the many object that orbit around the sun, मतलब बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं जो कि सन की ऑर्बिट में अराउंड रिवॉल्व करते हैं। Most of the mass is content within the eight planet whose orbit are almost circular and lie within a nearly flat disc called ecliptic plane, ठीक है। मतलब सन के अराउंड जो ऑर्बिट बनता है उसे हम एक तरह से इक्लिप्टिक प्लेन कह सकते हैं। अब हम पढ़ते हैं कुछ प्लेनेट्स के बारे में, जो कि एट प्लेनेट्स हमने, तो देखो planet are heavenly bodies revolve around the sun. Planet भी हेवनली बॉडीज होती हैं जो कि सन के चारों तरफ रिवॉल्व करते हैं और जिस पाथ में ये रिवॉल्व करते हैं उसे हम बोलते हैं ऑर्बिट। क्या बोलते हैं? ऑर्बिट, ठीक है। तो प्लेनेट के बारे में हम जो है, अ, पार्ट टू में पढ़ेंगे। ये आपका पार्ट वन है, आज हम इतना ही पढ़ेंगे। पार्ट टू जो है उसका जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप इस चैप्टर का पार्ट टू दे सकते हो। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और जाने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को सब्स-, अ, लाइक बटन को प्रेस करें एंड इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।